हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब Nirankar Arts चैनल पर। आज हम बनाने जा रहे हैं साबुन और ऊन से मछली। यहाँ मैंने लक्स की साबुन ली है और ये मैंने एक पार्ट बनाकर रखा था। अब हम स्टार्ट करेंगे इस तरह से मछली। ये देखिए फ्रेंड्स कितनी अच्छी बनी है। अब हम स्टार्ट करेंगे। ये देखो मैंने एक पार्ट बना लिया और मछली बना करके तैयार कर ली थी। अब हम बनाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ मैंने पांच फंदे की चेन ली है और तीन फंदे की चेन बनाएंगे और डबल क्रोशिया लेंगे, फिर से तीन फंदे की चेन, फिर से डबल क्रोशिया तीन बार निकालेंगे, फिर से तीन फन, दो फंदे की चेन तीन बार निकालेंगे ऐसे सिंगल क्रोशिया। इस तरह से हमारा ये आगे का हिस्सा है। अब एक फंदे की चेन लेंगे, फिर हम बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया निकालेंगे और अब फिर से लेंगे हम तीन फंदे की चेन, फिर लेंगे हम डबल क्रोशिया, डबल क्रोशिया तीन बार, दो फंदे की चेन, फिर से तीन बार डबल क्रोशिया। एक डब्बे में से हम तीन बार निकालेंगे। अब एक फंदे की चेन लेंगे, फिर से हम डबल क्रोशिया, फिर से डबल क्रोशिया तीन बार निकाल लिया और दो फंदे की चेन, फिर डबल क्रोशिया और एक फंदे की चेन इस तरह से घुमा लेंगे। फिर हम बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया इस तरह से निकालेंगे। फिर से लेंगे तीन फंदे की चेन, फिर से डबल क्रोशिया, दो फंदे की चेन, फिर से डबल क्रोशिया, तीन बार निकालेंगे इस डब्बे में से। हम लेंगे तीन फंदे की चेन और बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया, तीन फंदे की चेन, डबल क्रोशिया तीन बार इस तरह से, डबल क्रोशिया, फिर से डबल क्रोशिया, दो फंदे की चेन, डबल क्रोशिया। इस डब्बे में से तीन बार एक छः बार निकालेंगे तीन तीन बार करके, फिर सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए, तीन फंदे की चेन, फिर से डबल क्रोशिया तीन बार निकालेंगे, दो फंदे की चेन, एक ही डब्बे में से हम छः बार निकालेंगे तीन तीन बार, डबल क्रोशिया, फिर से डबल क्रोशिया, तीन फंदे की चेन बनाएंगे और सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए, तीन फंदे की चेन, सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए, ती, तीन फंदे की चेन बनाकर अब फिर डबल क्रोशिया तीन बार निकालेंगे, डबल चैन करके फिर से तीन बार निकालेंगे, छः बार एक डब्बे में से हम इस तरह से निकालेंगे, एक फंदे की चेन करेंगे कोने पर जाके फिर से घुमा लेंगे, फिर सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए। अब लेंगे तीन फंदे की चेन, फिर से डबल क्रोशिया, दो फंदे की चेन, फिर से डबल क्रोशिया, अब तीन फंदे की चेन बनाएंगे इस तरह से। हम पांच डब्बे बनाएंगे, ये पांच बार लेंगे और छः में से घटा देंगे जब छः हो जाएंगे। तीन फंदे की चेन, फिर से अब लेंगे बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया आगे सी डब्बी में। अब हम घटाना शुरू कर रहे हैं। तीन फंदे की चेन बिना धागा घुमाए, फिर से तीन फंदे की चेन, फिर सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए, तीन फंदे की चेन। अब लेंगे हम यहाँ चार, फिर लेंगे, अब बनाएंगे डब्बे में से तीन बार डबल क्रोशिया, फिर से डबल क्रोशिया, दो फंदे की चेन, फिर से डबल क्रोशिया। इस तरह से ये हमारी मछली का ये जो हिस्सा है ये अब घटाएंगे, ये घट रहा है। पांच फंदे की चेन बनाएंगे और एक डब्बी छोड़ के अगली डब्बी में से इस तरह बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया, तीन फंदे की चेन, फिर से तीन फंदे की चेन, बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया, पांच फंदे की चेन करेंगे। अब डब्बी में से निकालेंगे हम तीन बार डबल क्रोशिया, डबल क्रोशिया, दो फंदे की चेन, फिर से डबल क्रोशिया, तीन बार निकाल लेंगे एक डब्बी में से, एक फंदे की चेन, अभी बिना धागा घुमाए फिर सिंगल क्रोशिया, सिंगल क्रोशिया, तीन फंदे की चेन, तीन बार निकालेंगे इस डब्बी में से। हम पांच फंदे की चेन लेंगे, और हमारी जो एक डब्बी बची थी उसको हम इस तरह से पांच फंदे की चेन लेंगे। फिर अगली जो डब्बी बनाई इसमें को तीन बार निकालेंगे डबल क्रोशिया। ये बना। अब हम लेंगे फिर से पांच फंदे की चेन, एक सिंगल जो डब्बी बची थी उसमें को एक बार निकालेंगे सिंगल क्रोशिया, फिर से पांच फंदे की चेन। अब दूसरी डब्बी में से लेंगे डबल क्रोशिया। इस तरह से हम ये पत्ती बना लेंगे। अब फिर डबल क्रोशिया डब्बे में से छः बार निकालेंगे, तीन बार, दो फंदे की चेन, फिर से तीन बार। अब एक फंदे की चेन लेंगे। अब ये जो दूसरी डब्बी है उसमें से इस तरह छः बार निकालेंगे, तीन बार, फिर से तीन बार, दो फंदे की चेन, फिर से तीन बार, छः बार एक डब्बे में से हमें छः बार निकालना है, यानी कि छः पत्ती बनानी है हमें, तीन इधर और तीन इधर। अब जो हमारा ये बीच का हिस्सा एक फंदे की चेन बनाई थी उसमें को हम तीन बार निकालेंगे सिंगल क्रोशिया। इस तरह से हम तीन बार निकाल लेंगे। अब हम बिना चैन बनाए फिर दूसरी डब्बे में से तीन बार लेंगे सिंगल क्रोशिया, सिंगल क्रोशिया। अब हम सिंगल क्रोशिया लेंगे बिना धागा घुमाए। इस तरह से सभी डब्बे में से इस तरह से निकाल लेंगे बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया। अब तीन फंदे की चेन लेंगे, फिर से हम छः डब्बी बनाएंगे, तीन डब्बी डबल क्रोशिया, दो फंदे की चेन। अब लेंगे पांच फंदे की चेन। अब हम जो ये बीच वाला हिस्सा इसमें बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया लेंगे, फिर से पांच फंदे की चेन, फिर से डब्बी में बनाएंगे छः पत्ती ये वाली, इस तरह से। अब हम धागे को काट देंगे। अब हम जो हमारे मछली के दो हिस्से अब इनको हम सिलाई करेंगे। सिलाई हम क्रोशे से ही करेंगे। ये साबुन इसके अंदर इस तरह से रख देंगे, ये यूँ देखने में हमारी मछली इस तरह से लगेगी बनने के बाद। अब हम ज्वाइंट करते हैं जो हमारा आगे का हिस्सा मुंह का मछली का, उसमें से हम इस तरह से धागा बांध लेंगे और दो बार निकालेंगे डबल क्रोशिया, तीन फंदे की चेन, सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए, तीन फंदे की चेन लेंगे बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया, फिर से तीन फंदे की चेन। इस तरह से हम करके ज्वाइंट कर लेंगे।
अब ये हमारा पीछे का हिस्सा है, जो मछली का पिछला हिस्सा है, इसमें से हम लेंगे कॉर्नर पर जाके एक डब्बे में से हम तीन बार निकालेंगे। सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए, ये इस तरह से कॉर्नर बन जाएगा। तीन बार चैन, फिर सिंगल क्रोशिया, तीन फंदे की चेन, सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए, तीन फंदे की चेन, सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए। इस तरह से हम ज्वाइंट करते जाएंगे, ज्वाइंट हो जाएगा ये। फिर से तीन फंदे की चेन बिना धागा घुमाए। अब यहाँ कॉर्नर पर आके हम एक डब्बे में से दो बार निकालेंगे इस तरह से, एक डब्बे में से दो बार बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया, तीन फंदे की चेन, फिर इस तरह से ही सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए, तीन फंदे की चेन। अब हम साबुन को इसके अंदर डाल देंगे मछली के इस तरह से। अब हम पूरा ये ज्वाइंट कर लेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक का। इसी तरह तीन फंदे की चेन बिना धागा घुमाए सिंगल क्रोशिया, सिंगल क्रोशिया, तीन फंदे की चेन, सिंगल क्रोशिया, तीन फंदे की चेन, फिर से तीन फंदे की चेन, सिंगल क्रोशिया, फिर से तीन फंदे की चेन। यहाँ से हमने शुरू किया था, उधर से आके हम इस तरह लास्ट में ज्वाइंट कर देंगे। अब धागे को काट लेंगे। अब गिठान लगा देंगे या ताकि मजबूत बन जाए, ये खुले ना। ये देखो हमारी मछली इस तरह से लग रही है, बन गई। अब हम बनाएंगे मछली की आँख। यहाँ मैंने तीन फंदे की चेन ली और सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए, सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए, फिर से सिंगल क्रोशिया बिना धागा घुमाए। अब यहाँ आँख बन गई है मछली की। अब हम इसको चिपका लेंगे।
मेरे पास ये फेविकॉल था, मैं फेविकॉल से चिपका रही हूँ। किसी भी चीज़ से। अब एक मोती था, मैंने मोती से आंखें बनाई है, ऊपर एक एक मोती लगा दिया इनके। हमारी मछलियाँ बन कर के तैयार हैं। देखने में बहुत सुंदर लग रही है और बनाने में भी बहुत ईजी है। हम टेबल पर खाने, डिनर सेट पर कभी भी हम इसको कहीं भी यूज कर सकते हैं रखने के लिए। बच्चों के टेबल पर, पढ़ने की टेबल पर भी रख सकते हैं। देखने में बहुत सुंदर लग रही है और बना, बन भी जल्दी गई। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना। वीडियो को देखने के लिए thank you, bye.